टैक्स से जुड़े मुश्किल से मुश्किल सवालों के आसान भाषा में जवाब लेकर हम एक बार फिर हाजिर हैं Tax planning के साथ। नमस्कार, मैं हूं कावेंद्र चौहान। तो आज हम बात करेंगे ड्यू डेट्स की बढ़ी हुई तारीखों को लेकर विभाग की नई स्कीम faceless assessment के बारे में। और इस सब जानकारी के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं जयंत मिश्रा जी। जयंत मिश्रा जी आगरा के प्रधान आयकर आयुक्त हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सर, सबसे पहले तो मुझको ये बताइए कि आयकर विभाग की जो ड्यू डेट्स हैं रिटर्न फाइलिंग या टैक्स पेमेंट्स की या कई अन्य प्रक्रियाएं जो होती हैं, वो डेट्स आगे बढ़ी हैं क्या सर?
देखिए, आयकर विभाग की जो ड्यू डेट्स हैं रिटर्न फाइलिंग की और टैक्स पेमेंट्स की और अन्य कई प्रक्रियाओं की, वो 31 दिसंबर तक बढ़ाई जा चुकी थी। लेकिन फिर भी करदाताओं की समस्याओं को देखते हुए कई हमारे जो टैक्स पेयर्स थे और उनके सी एज, एडवोकेट्स और अकाउंटेंट्स आदि थे, उनको ये देखा गया कि कुछ ये खुद ही वो कोरोना वॉरियर्स हैं या खुद कोरोना से पीड़ित हुए और उससे लड़ के बाहर आए या कोई ऐसी समस्या हुई, तो उन सबको हित को देखते हुए जो बढ़ी हुई तारीखें थी इकतीस दिसंबर तक की जो कंप्लायंसेस की, उनको फिर एक बार हमारे माननीय वित्त मंत्री ने फिर से एक मौका देते हुए बढ़ा दिया। और जो इकतीस तारीख थी, अंतिम इकतीस दिसंबर जो बढ़ी हुई तारीख थी हमारे जो टैक्स पेयर्स की अपना टैक्स ऑडिट रिपोर्ट फाइल करने की, जिन केसेस में ऑडिट होता है, उसको बढ़ा दिया पंद्रह जनवरी तक। और इन रिटर्न्स को जहां पे टैक्स ऑडिट रिपोर्ट आएगी वहां पे जो रिटर्न आएंगे इसके साथ में, उनकी डेट एक महीने और बढ़ा के पंद्रह फरवरी कर दी, तो वो पंद्रह फरवरी तक बढ़ सकते। इसके अलावा जो बाकी रिटर्न है जहां पे टैक्स ऑडिट का मामला नहीं है और जैसे कोई वो आ, कुछ इंडिविजुअल्स के, सैलरीड पर्सन्स के, रेंटल इनकम वगैरह के और जो छोटे मामले हैं, उनमें दस जनवरी तक अंतिम समय बढ़ा दिया है। तो मैं लोगों से अपील करूंगा कि इस बढ़े हुए समय का लाभ लें और अपने जो सही आय है उसको दर्शाएं।
आयकर विभाग द्वारा जो नई स्कीम faceless assessment scheme जो लाई गई है, जिसको लेकर के आपने सीए व उद्योगपतियों के साथ जो मीटिंग भी की है, क्या है ये स्कीम और क्या रहा उस मीटिंग में?
देखिए, आयकर विभाग द्वारा एक नई स्कीम लाई गई है जिसका नाम है faceless assessment scheme. ये तेरह अगस्त दो हज़ार बीस से लागू हुई है और इस स्कीम के तहत जो बहुत पुरानी एक प्रक्रिया थी जिसके तहत निर्धारण होता था, टैक्स असेसमेंट होते थे, ये डेढ़ सौ साल से जो प्रक्रिया चली आ रही थी उसमें बड़ा आमूल चूल परिवर्तन किया गया है। तो एक बहुत बड़ा एक ये बदलाव है, क्योंकि उस स्कीम के तहत जो जो कर निर्धारण होता था, जो टैक्स किसी पे लगाया जाता था, उसमें एक कर निर्धारण अधिकारी होता था, एक असेसिंग ऑफिसर होता था जो कि निर्धारण करता था कि कितना टैक्स लगाना है, नोटिस भी वही देता था और जो सवाल पूछने होते थे करदाता से वो भी वही करता था, अंतिम निर्णय भी वही लेता था, कोई इंक्वायरी करनी होती थी तो भी वही असेसिंग ऑफिसर अर्थात कर निर्धारण अधिकारी की ही जिम्मेदारी होती थी। और सारी प्रक्रिया होने के बाद टैक्स की वसूली का कार्य भी उसी निर्धारण अधिकारी यानी कि असेसिंग ऑफिसर का होता था। लेकिन इस नई प्रक्रिया के तहत सिर्फ उस एक और इस प्रक्रिया में आप समझ सकते हैं कि उस अधिकारी पे बहुत ज़्यादा एक काम का बहुत ज़्यादा दबाव रहता था, साथ ही उस पर किसी केस में बहुत ज़्यादा नरम होने या किसी केस में गर्म होने के भी आरोप लगने की संभावना थी, क्योंकि सारी कार्रवाई वो एक अधिकारी ही करता था, पूरी पावर एक तरह से कहा जाए सेंट्रलाइज थी। तो उसको एक तरह से डिसेंट्रलाइज किया है और उसको एक तरह से जो ट्रांसपेरेंसी है उसको बढ़ाया गया है। और इन्होंने जो सरकार ने जो नई स्कीम लाए हैं उसके तहत एक असेसमेंट यूनिट बना दी है, जिसमें न्यूनतम दो अधिकारी होंगे। एक तो इनकम टैक्स ऑफिसर या असिस्टेंट डिप्टी कमिश्नर स्तर का अधिकारी होगा, एक उसका जो सीनियर है वो जॉइंट कमिश्नर या एडिशनल कमिश्नर स्तर का अधिकारी होगा। न्यूनतम दो अधिकारी होंगे हर असेसमेंट यूनिट में, और इस यही असेसमेंट यूनिट सवाल पूछेगी और कर निर्धारण करेगी और कर निर्धारण आदेश बनाएगी, टैक्स आरोपित करेगी, कोई पेनाल्टी अगर आती है तो भी वो करेगी। तो अब सवाल ये उठता है कि वो तो फिर तो एक अधिकारी की जगह एक टीम आ गई, अंतर ज़्यादा नहीं हुआ, लेकिन अंतर मुख्य रूप से ये हुआ कि एक तो टीम हो गई, एक से अधिक अधिकारी हो गए। दूसरा अंतर ये हुआ कि इस टीम में कौन-कौन लोग हैं ये हमारे निर्धारिती को यानी कि टैक्स पेयर को नहीं बताया जाएगा, उसको नहीं पता होगा। और साथ ही इस चीज़ को सुनिश्चित करने के लिए यह भी किया गया है कि वो जो टैक्स असेसमेंट टीम है वो किसी अन्य शहर में स्थित होगी। जिस शहर में निर्धारण हो रहा है तो वहाँ के अधिकारी ये समझ लें, वहाँ के जो करदाता है उनको मालूम होना चाहिए कि उस शहर में निर्धारण ना हो के किसी अन्य शहर में उनका निर्धारण होगा। तो इसलिए आयकर विभाग के चक्कर काटने के वहाँ जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन अब इस असेसमेंट यूनिट को इसकी मदद करने के लिए तीन और तरह की यूनिट्स हैं, यानी कि वेरिफिकेशन यूनिट, टेक्निकल यूनिट और रिव्यू यूनिट। जो वेरिफिकेशन यूनिट है वो कई तरह के कार्य जो कि फेसलेस मोड में नहीं किए जा सकते हैं, जैसे कोई इंक्वायरी करनी है, कोई अकाउंट बुक्स देखने हैं, किसी का बयान लेना है, या मौके पे जाके किसी चीज़ का मुआयना करना है, मौके पे जाके उसकी ऑन स्पॉट वेरिफिकेशन करना है, तो वो सारे काम वेरिफिकेशन यूनिट करेगी। लेकिन आमतौर पर ये सारे काम ई मोड पे ही करेगी वेरिफिकेशन यूनिट भी, असेसिंग यूनिट की तरह ही। लेकिन जहां पर प्रधान आयकर आयुक्त यानी principal commissioner of income tax स्तर के अधिकारी की लिखित अनुमति होगी, वहाँ पर ही वो मौके पे जाके जांच कर पाएंगे और उसमें भी लिखित अनुमति कुछ खास बिंदुओं पे ही होगी। ऐसा नहीं है कि एक जांच के लिए कह गया, कह दिया गया और किसी भी तरह की जांच करे, ऐसा नहीं है। क्या जांच करनी है वो स्पष्ट होगा। जिस समय जांच के लिए रिक्वेस्ट की जाएगी, जो हमारी जो वेरिफिकेशन यूनिट के अधिकारी हैं उनके द्वारा, उसमें स्पष्ट लिखा जाएगा और जो प्रधान आयुक्त है उसके द्वारा स्पष्ट रूप से लिखा जाएगा कि किस किस बिंदु पर जांच की अनुमति दी जा रही है, किस प्रकार से दी जा रही है, और केवल उन्हीं बिंदुओं पर जाकर जो वेरिफिकेशन यूनिट की टीम है वो जाके जांच कर पाएगी। और यहाँ पे भी ऐसा नहीं है कि केवल एक इंस्पेक्टर चला जाए, कम से कम न्यूनतम दो इंस्पेक्टर तो जरूर जाएंगे, ज़्यादा भी जा सकते हैं, अधिकारी भी जा सकते हैं। और उनको भी ये नहीं कि केवल उन्होंने जो भी लिखना चाहा लिख दिया रिपोर्ट में, उनको मौके के फोटोग्राफ्स भी लगाने होंगे, तो जिससे कि वरिष्ठ अधिकारी भी उसको देख सकते हैं कि मौके पे वास्तव में क्या था, फोटोग्राफ्स में क्या था। तो इस तरह से एक ट्रांसपेरेंसी को बढ़ाया गया है। और इसी के अलावा टेक्निकल यूनिट्स भी होंगी, उनका काम है कि जैसे कोई जो लीगल मुद्दे हैं उनमें कई बार अलग-अलग ओपिनियन ले लिया जाता है, किसी अधिकारी ने एक अलग व्यू लिया, किसी अन्य अधिकारी ने एक अलग व्यू लिया, तो लेकिन टेक्निकल कोई जो उलझे हुए लीगल मुद्दे हैं उनको जो है टेक्निकल यूनिट्स को रेफर किया जाएगा और टेक्निकल यूनिट जो राय देंगी तो फिर ये लाभ होगा कि एक अधिकारी और बगल में बैठा हुआ दूसरा अधिकारी, ऐसा नहीं होगा कि एक अधिकारी ने बॉम्बे हाई कोर्ट के केस पर रिलाई कर लिया, दूसरे ने पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट के केस पर रिलाई कर लिया। अगर यूपी हाई कोर्ट का, अगर इलाहाबाद हाई कोर्ट का केस है तो निश्चित रूप से उसको फॉलो किया जाएगा, अगर हम यहाँ उत्तर प्रदेश में बैठे हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट का केस है तो निश्चित रूप से फॉलो किया जाएगा, लेकिन समस्या वहाँ हो जाती है जहाँ पे कि हमारे जुरिस्डिक्शनल सुप्रीम कोर्ट का या जुरिस्डिक्शनल हाई कोर्ट का कोई केस नहीं है और अन्य हाई कोर्ट के केसेस अलग-अलग थोड़े से उसके इंटरप्रिटेशंस हैं, तो वहाँ पे हमारी टेक्निकल यूनिट का बड़ा लाभ रहेगा कि एक जैसे निर्णय लिए जा सकेंगे और अलग-अलग अधिकारियों द्वारा अलग-अलग लीगल निर्णय नहीं होंगे। साथ ही टेक्निकल यूनिट तमाम तरह की अन्य चीज़ें हैं, जैसे स्पेशल ऑडिट कराना है, जहाँ पे कि असेसमेंट यूनिट या वेरिफिकेशन यूनिट ने कहा, अगर जहाँ पे कि कोई वैल्यूएशन कराना है किसी संपत्ति का या मशीनरी का या ज्वेलरी का या किसी चीज़ का, वो भी असेसमेंट यूनिट या वेरिफिकेशन यूनिट उसकी लिए संस्तुति कर सकती है, तो उसको टेक्निकल यूनिट फिर डिपार्टमेंटल वैल्यूएशन ऑफिसर्स के थ्रू या स्पेशल ऑडिटर्स के थ्रू ऑडिट वो कराएगी। जहाँ पे ट्रांसफ़र प्राइसिंग के मुद्दे हो सकते हैं तो ट्रांसफ़र प्राइसिंग अधिकारियों से कोऑर्डिनेट करके ये टेक्निकल यूनिट कराएगी। और साथ में जो चौथी यूनिट है वो है रिव्यू यूनिट, वो एक तरह से इंटरनल प्री ऑडिट है कि जहां लगता है कि बहुत ज़्यादा टैक्स लग गया या टैक्स कम लगा तो रिव्यू यूनिट उसको पहले ही उस पर अपनी संस्तुति दे देगी और असेसमेंट ऑर्डर रिलीज होने से पहले ही उसमें बदलाव किया जा सकेगा।
जी बिल्कुल, एक फियर ऑफ चेंज भी होता है मिश्रा जी, जैसे उसके चलते Faceless scheme के लोगों के बीच जो एक डर होगा, जो नई स्कीम आई है, क्योंकि फियर ऑफ चेंज हुआ है नई स्कीम आने के बाद, इसको लेकर परेशानी तो नहीं होगी। लोगों का ये भी मानना है कि जो नई स्कीम है इसको लेकर परेशानी देखने को ना मिले, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, कोई भी बदलाव होता है तो हमेशा there is fear of the unknown. तो एक इस तरह का एक सोच होना कि भाई हम जो पहले चल रहा था वही ठीक था, नया पता नहीं क्या होगा, तो फियर ऑफ the unknown एक होता है और कुछ लोगों में ऐसा हो सकता है। लेकिन ये जो स्कीम आई है ये करदाताओं के भलाई के लिए है, जो हमारे ईमानदार करदाता है उनके लाभ के लिए है। जो स्कीम है उसके टैगलाइन ही है faceless assessment scheme honouring the honest. तो जो हमारे ईमानदार करदाता हैं उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, विभाग में भागने दौड़ने की ज़रूरत नहीं है, बार बार कागज़ लेके आने की ज़रूरत नहीं है। और लाभ ये है कि एक तो कागज़ की बचत होगी, क्योंकि अब जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, बिजनेस बढ़ रहे हैं, तो बहुत से निर्धारण प्रक्रिया में बहुत से कागज़ आ जाते हैं, सैकड़ों कागज़, कभी-कभी हज़ारों कागज़ पन्ने लग जाते हैं और उतने समझिए आप पन्ने बर्बाद होते हैं निर्धारण प्रक्रिया के दौरान, क्योंकि वही कागज़ जो हमारा टैक्स पेयर है वो रखता है, एक कॉपी अपने रिप्रेजेंटेटिव को देता है, एक कॉपी डिपार्टमेंट को देता है। तो सोचिए आप अगर हज़ार पन्ने के किसी में कुल कागज़ गए तो तीन हज़ार पन्ने, यानी कि एक समझिए एक पेड़ कट गया सिर्फ एक निर्धारण प्रक्रिया के दौरान, अगर ऐसा बड़ा केस हुआ और हज़ार पन्ने उसमें आए, तो इस तरह का जो पेपर भी बचेगा, समय भी बचेगा, और जो डिपार्टमेंट में आने जाने में जो पेट्रोल डीजल के खर्चा है, जो मैन आवर्स वेस्ट होते हैं इंतज़ार करने में, दो लोग एक ही समय पे आ गए तो जाहिर है अधिकारी एक समय पे एक ही को देख पाएगा, तो वो सारा जो लॉस होता था, कंट्री का एक तरह से लॉस था, वो सब इससे बचेगा। और साथ में एक ये भी रिकॉर्ड रहेगा कि किसने कब क्या फाइल किया, क्योंकि जैसे अभी हमारी चर्चा हो रही थी इंडस्ट्री के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं कि एक कई बार ऐसे एक इस तरह की स्थिति होती थी कि करदाता कहता है कि हमने तो जवाब दिया है और विभाग कह रहा है फाइल पे नहीं। अब ये नहीं मालूम है कि करदाता के यहाँ से या उनके सी एडवोकेट के यहाँ से चूक हुई और कुछ कागज़ फाइल होने से रह गए, या डिपार्टमेंट में आए और फाइल से कहीं गिर गए, क्या हुआ उसका कुछ पता नहीं चलता था और एक डिस्प्यूट वाली स्थिति एक रहती थी। अब ये इस स्कीम के तहत ये डिस्प्यूट बिल्कुल ख़त्म, क्योंकि जो भी आपके जवाब होंगे, किसने क्या सवाल कब पूछा, किसने क्या जवाब कब दिया, उसके साथ कागज़ क्या क्या लगे, ये स्पष्ट रूप से दिखाई देगा, आगे भी दिखाई देगा, हमेशा दिखाई देता रहेगा, वो ऑनलाइन मेंटेन रहेगा। तो उस मुद्दे पर लेके कोई डिस्प्यूट नहीं है। साथ ही जैसा बताया कि आपको कि वरिष्ठ अधिकारी भी हर समय उसको देख सकते हैं, उसमें क्या प्रक्रिया हो रही है, क्या सवाल पूछे जा रहे हैं, क्या जवाब दिए जा रहे हैं, तो बेमतलब के बेतुके सवाल ना पूछे जाए, इस बात को वरिष्ठ अधिकारी देख सकते हैं, करदाता परेशान ना हो। और जहाँ पे ज़रूरी सवाल जो पूछे जाने हैं वो ज़रूर पूछे जाए, ये भी वरिष्ठ अधिकारी देख सकते हैं। तो जो ईमानदार करदाता है तो उनको तो डरने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, जो सही सही जवाब हों वो दे दें, अपने सीए एडवोकेट के साथ सहयोग के साथ दें या खुद भी लिख सकते हैं।
जो कागज़ आपको देने हैं सबूत के उनको भेज सकते हैं। तो कोई डर की, भय की कोई स्थिति है ही नहीं। और जहाँ तक वो जो वेरिफिकेशन होना है वो भी ऑनलाइन मोड पे ही होगा। जो वेरिफिकेशन इकाइयाँ हैं वो भी ऑनलाइन मोड पे इंक्वायरी करेंगी, सिर्फ केवल कुछ चुनिंदा मामलों में जहाँ पे वो रीज़न रिकॉर्ड करेंगी जो वेरिफिकेशन यूनिट से असेसमेंट यूनिट है, और उन रीज़न को प्रधान आयकर आयुक्त द्वारा अप्रूव किया जाएगा कि ये, और उन बिंदुओं पे अप्रूव किया जाएगा, वहाँ पे जांच होगी केवल। तो आप ये समझिए कि निन्यानवे पॉइंट फाइव परसेंट केस में तो स्क्रूटनी होती नहीं है। डिपार्टमेंट नाइनटीन एटीज़ तक ये स्थिति थी कि हर केस हंड्रेड परसेंट केसेस में स्क्रूटनी होती थी। अगर आपने रिटर्न फाइल किया तो कुछ महीनों बाद या कुछ समय बाद आपको एक नोटिस आएगी, विभाग में आना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कितनी आमदनी हुई, क्या हुई। अब वो बदलाव होते होते अब ये स्थिति आ गई है, वो संख्या कम की गई, वो उसको कुछ केसेस को स्क्रूटनी में लिया जाना शुरू किया गया, और आज की तारीख में निन्यानवे पॉइंट फाइव परसेंट केसेस, यानी कि केवल आधे परसेंट केसेस से भी कम जो है स्क्रूटनी के लिए चुने जाते हैं, बाकी को तो ट्रस्ट के आधार पर विभाग एक्सेप्ट कर लेता है। और लेकिन इन आधे परसेंट केसेस को बड़े समझदारी से चुना जाता है। कंप्यूटर असिस्टेड स्क्रूटनी सिलेक्शन एक प्रक्रिया है, तो उस प्रक्रिया के तहत जो केस है उनको डाटा एनालिटिक्स के माध्यम से और जो विभाग के पास लाखों पीस इंफॉर्मेशन है उससे मैच किया जाता है, और उसके बाद कुछ केसेस को चुना जाता है असेसमेंट के लिए। तो ये एक प्रक्रिया है। तो और ये इसलिए जो करदाता अभी सही टैक्स नहीं चुका रहे हैं, जो कर अपवंचना कर रहे हैं, टैक्स इवेजन कर रहे हैं, उनके लिए एक वार्निंग भी है, क्योंकि डिपार्टमेंट के पास बहुत ज़्यादा सूचनाएं आ चुकी है। इतनी ज़्यादा सूचनाएं थी कि हमारे जो कर निर्धारण अधिकारी थे उसको हैंडल नहीं कर पा रहे थे, वो परेशान हो रहे थे, बहुत ज़्यादा दबाव में थे। तो अब जो ये जो तमाम तरह की टीमें बना दी गई हैं, इससे जो हमारा जो अधिकारियों पे जो बोझ है वो कम होगा, स्पेशलाइजेशन डेवलप होगा, और अब जहां गलत है उन केस को ढूंढा जा सकेगा, पहचाना जा सकेगा, डाटा एनालिटिक्स के थ्रू उनको पहचाना जा सकेगा, डिपार्टमेंट के पास जो इन्फॉर्मेशन है उससे मैच किया जा सकेगा, और फिर उन कुछ मामलों को चुन के उनमें स्क्रूटनी होगी। उनमें भी जहाँ पे जो साबित कर देता है कि वो सही है, ऐसा कहीं नहीं है कि स्क्रूटनी में आ गया तो कोई टैक्स लगना ही है, और अगर स्क्रूटनी में आ गया तो ऑनलाइन के अलावा कोई मौके पे जाके जांच होनी है, ऐसा भी नहीं है। वो भी उनमें आधे परसेंट में से भी कुछ और भी कम मामले में ऐसा होगा। तो कोई भय की बात नहीं है। और कई तरह की टीमें देखेंगी तो मुझे पूरी उम्मीद है कि कोई बहुत ज़्यादा टैक्स लग जाना या बेमतलब या बेतुका टैक्स लग जाना, उसकी संभावना बहुत कम होगी, बल्कि मैं तो समझता हूँ नगण्य या शून्य। तो ये हमारे करदाताओं के लिए बहुत बड़ा एक कदम है, लेकिन ज़रूरी है कि सब इसको समझें और इससे भय खाने की बजाय वो इसमें इसको समझ के और इसमें आगे बढ़ें। और अगर कोई सुझाव देना चाहें तो ज़रूर सुझाव दें। जो इस संदर्भ में आज जो आ, इंडस्ट्री रिप्रेजेंटेटिव से जो तमाम गाज़ियाबाद के फेडरेशंस हैं, टैक्स पेयर्स के, इंडस्ट्रीज़ के, ट्रेडर्स के एसोसिएशंस हैं, उनके जो पदाधिकारी हैं, मेंबर्स हैं, उनके साथ एक मीटिंग हुई और उस पर चर्चा हुई। तो ये मैं यही आह्वान करूंगा गाज़ियाबाद के सभी टैक्स पेयर से कि स्कीम को समझें और अपना पूरा सहयोग दें ताकि ये सफल हो, क्योंकि ये ईमानदार करदाताओं के लिए ही, कि उनकी भलाई के लिए ही ये स्कीम लाई गई।
एक और जानकारी थी कि पैंडेमिक के चलते इकोनॉमी में जो एक स्लो डाउन देखने को मिला था, जो एक इकोनॉमी में जो एक झटका लगा था, उसके चलते करदाताओं की सहूलियतों के लिए क्या व्यवस्थाएं की गई हैं?
देखिए, जो पैंडमिक आया वो ऐसा नहीं कि सिर्फ भारत में आया, पूरी दुनिया में आया और लॉकडाउन की स्थिति रही। और मैं समझता हूँ कि भारत ने जिस तरह से इसको आ, इसको हैंडल किया, इकॉनमी के हिसाब से भी इतनी बड़ी इकॉनमी है और आ, इतने जो है यहाँ पे हाइजीन को लेके भी तमाम इश्यूज़ थे, मेडिकल फैसिलिटीज़ हमारे पास उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन उसके बाद भी मैं तो अपने देश के जो लीडर्स हैं और अपने जो डॉक्टर्स हैं और जितने कोरोना वॉरियर्स हैं उनको सैल्यूट करूंगा कि कितने अच्छे ढंग से उन्होंने इसको हैंडल किया। हमारे इतनी बड़ा देश है, एक करोड़ से ऊपर लोगों को हो चुका है कोरोना कोविड, लेकिन उन सबको आइडेंटिफाई किया जा रहा है, आइसोलेट किया जा रहा है और डेथ रेट हमारा किसी भी बड़े देश के मुकाबले बहुत ही कम है और वो डेथ रेट लगातार कम होता जा रहा है और इलाज लगातार अच्छा हो रहा है, लोग लगातार ठीक हो रहे हैं। तो वो एक रिकॉर्ड स्तर पर कोरोना को हम से लड़ पा रहे हैं और इस पैंडमिक से लड़ पा रहे हैं। और साथ ही जो इकॉनमी में जो झटका लगा था इस पैंडमिक की वजह से, उसमें भी हम देख रहे हैं लगातार कि सुधार हो रहा है, बहुत अच्छा सुधार हो रहा है और मुझे उम्मीद है कि 31 मार्च तक ये हमारी इकॉनमी पूरी तरह से वापस ट्रैक में आकर पॉजिटिव में आ चुकी होगी। जहाँ तक विभाग की बात है, इनिशियली जब पैंडमिक आया तो हमारे विभाग ने कोई भी एडवर्स कम्युनिकेशन जो है टैक्स पेयर पे, यानी कि कोई किसी तरह की टैक्स वसूली की नोटिस, कोई प्रोसिक्यूशन की या पेनाल्टी की नोटिस, उसको रोक दिया है बिल्कुल। और काफ़ी काफ़ी समय तक ये एडवर्स कम्युनिकेशन पे जो रोक लगी रही हमारे उच्चाधिकारियों द्वारा, और उस दौरान लगातार ये प्रक्रिया रही कि जो टैक्स पेयर्स के जो रिफंड्स हैं वो जल्दी से जल्दी दिए जाएं और एक रिकॉर्ड तेज़ी के साथ रिफंड्स दिए गए। बहुत लोग इसकी तारीफ भी कर रहे हैं, आप पता करेंगे तो लोगों ने उधर रिटर्न फाइल किए, उधर जो उनका रिफंड जो उनका खुद का ही पैसा है लेकिन ब्याज सहित वो डिपार्टमेंट ने उनको वापस किया। याद करिए कुछ समय पहले तक या कुछ साल पहले ये स्थिति थी कि पूरा साल निकल जाता था और फिर भी लोग रिफंड के लिए आयकर विभाग के चक्कर काटते थे, लेकिन अब ये स्थिति है कि कुछ दिन के भीतर नहीं या तो फिर कुछ हफ्तों के भीतर तो निश्चित तौर पर आपके Income Tax के केसेस प्रोसेस हो जा रहे हैं, रिफंड अकाउंट में पहुंच जा रहे हैं। और ये प्रक्रिया को जो पेंडेमिक पीरियड था उस दौरान हम लोगों ने बहुत जोर शोर से चलाया। जहाँ पे किसी करदाता को देखा कि कोई अपील इफेक्ट पेंडिंग है या उन्होंने कोई रेक्टिफिकेशन की मांग की कि जिसके आधार पर कुछ रिफंड बनता था, उसको भी एक प्रायोरिटी पे कर कर उसको इशू को रिजॉल्व करके उनके रिफंड्स दिए गए। उनको हर तरह से करदाताओं को सपोर्ट करने का प्रयास किया गया। और आज की तारीख में भी अब ये जो बैन था एडवर्स कम्युनिकेशन पे हट चुका है, लेकिन विभाग द्वारा एक सहानुभूतिपूर्वक रवैया रखते हुए ये जो स्कीम लॉन्च की गई है, इसमें पैंडमिक से भी लड़ने के देखिए सारे गुण हैं, क्योंकि प्रयास ये किया गया है कि व्यक्ति से व्यक्ति का जो संपर्क है उसको न्यूनतम रखा जाए। पैंडमिक के से निपटने में ये भी ये मददगार है। जो आपकी एनवायरनमेंट में जो डैमेज हो रहा है, इतने ज़्यादा पेड़ कट रहे हैं, इतने ज़्यादा कागज़ की जो खपत है वो कम होगी, समय की बचत होगी, पेट्रोल डीजल की बचत होगी, मैन पावर्स की बचत होगी, तो हमारे करदाता को टाइम मिलेगा, बजाय कि वो अपना समय आयकर विभाग के चक्कर काटने के, वो अपने व्यापार को बढ़ाने में, अपने इंडस्ट्री को जो भी कार्य कर रहा है, डॉक्टर, सीए, एडवोकेट है, आर्किटेक्ट है, सैलरीड पर्सन है, जो भी वह काम, वो जो भी कार्यकलाप कर रहा है उसको करने के लिए वो स्वतंत्र रहेगा। लेकिन ये मैं रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि जो भी आपके ईमेल पे आपने जो दे रखी है आयकर विभाग को, उसको समय समय पर ज़रूर खोल के देख लिया करें कि ऐसा ना हो कि कोई सवाल आयकर विभाग से हो और वो अनुत्तरित रह जाए। वो आपके ही हित में है कि जितना जल्दी हो सके उसके आप सही जवाब दें, जिससे कि कोई भी प्रक्रिया आगे ना बढ़े, कोई बेमतलब का टैक्स आप पे ना लगे। ये मेरी अपील है।
अच्छा, जाते जाते एक नई स्कीम और आई थी, विवाद से विश्वास तक, ये किस तरह की स्कीम है? मैं चाहूँगा आप हमारे दर्शकों को थोड़ा इस पर ब्रीफ कर सकें तो।
विवाद से विश्वास तक की जो स्कीम है, तो जहाँ पे भी कोई आयकर विभाग से कोई विवाद चल रहा है, कोई टैक्स बकाया है या किसी तरह का कहीं किसी भी अपीलेट फोरम में कोई विवाद चल रहा है, इसके लिए स्कीम लाई गई थी। उसकी भी बढ़े हुई समय जो अपना जो फॉर्म नंबर वन एंड टू का डिक्लेरेशन है उसको फाइल करने की इकतीस दिसंबर थी, उसको भी बढ़ा के इकतीस जनवरी कर दिया गया है। तो उसके form and one and two file करके जो भी विवाद डिपार्टमेंट के साथ पुराना चल रहा है किसी भी अपीलेट फोरम पे, उसको टैक्स पेयर सुलझाने के लिए अपना डिक्लेरेशन फाइल कर सकते हैं। एक महीने का और टाइम बढ़ा दिया, वो इकतीस जनवरी तक टाइम बढ़ गया है और उसका जो टैक्स का भुगतान है वो इकतीस मार्च तक कर सकते हैं। तो ये मैं ज़रूर अपील करूंगा कि ये जो स्कीम है इसका भी लाभ जो है हमारे करदाता ज़रूर लें।
तो ये था Tax planning को लेकर तमाम जानकारियों के साथ हमारा खास प्रोग्राम। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।